Namaskar dosto, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Amanat Knowledge। दोस्तों आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि lpc kya hai, ठीक है, तो उसको जानेंगे। और जानने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों lpc kya hai, पहले उसका फुल फॉर्म समझ लेते हैं, ठीक है। तो lpc का फुल फॉर्म होता है land possession certificate, ठीक है। अब इसका हिंदी मतलब भी समझ लें तो हिंदी मतलब जो है इसका होता है भूमि पर कब्जा प्रमाण पत्र, ठीक है। तो ये हिंदी उसका मतलब है lpc का। अब जो है दोस्तों कि lpc को हम डिटेल्स में समझते हैं, ठीक है, कि lpc kya hai. तो lpc एक जमीन संबंधित दस्तावेज है, ठीक है, जिसमें जो है जिससे जमीन मालिक का मालिकाना हक का पता चलता है, ठीक है, जमीन मालिक के मालिकाना हक का पता चलता है, यानी कि किस व्यक्ति के नाम से कितना जमीन है ये दर्शाया रहता है उसमें। या फिर मान लीजिए कि किन्हीं का पुश्तैनी जमीन है तो उस पुश्तैनी जमीन में उनका कितना हिस्सा होता है वो उसमें दर्शाया रहता है lpc में। अब है दोस्तों कि lpc बनाने की आवश्यकता हमको कब पड़ती है, इसको जानते हैं, ठीक है। तो lpc बनाने की आवश्यकता हमें जमीन पर लोन लेने में पड़ती है, ठीक है। किसान कृषि लोन लेते हैं तो उस समय lpc की आवश्यकता पड़ती है। सरकारी किसान संबंधित जो भी योजनाएं होती हैं उस योजनाओं के लिए जो आवेदन किया जाता है उस आवेदन में जो है lpc की आवश्यकता होती है। जमीन को बेचने में भी जो है lpc की आवश्यकता होती है, ठीक है। और प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि योजना जो प्रभावी होते हैं, ठीक है, ऐसे प्रभावी योजना से सरकारी सहायता के लिए जो है lpc उसमें संलग्न किया जाता है। तो इस तरह से जो है lpc जो है lpc को हम समझ पाए हैं कि lpc kya hai और इसकी आवश्यकता कब पड़ती है। तो दोस्तों समझ में आ गया होगा कि lpc kya hai और इसकी आवश्यकता कब पड़ती है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, thanks.